नमस्कार इंडिया न्यूज देख रहे हैं आप नगरिमा श्रवासनवार के साथ राखुल गांधी ने जब से लंदन जाकर भाशुड दिया है उनकी मुश्किलेत हमले का नाम नहीं ले रही कैमरेज नो भासट देने के बाद BJP नेताओं से चोतरफा हमले छे रहे कॉंग्रेस सांसद राहुल गांधी को अब दिल्ले पुलस ने उनकी पुराने बयान को लेकर नोटस दिया है दिल्ले पुलस ने नोटस भेज कर उनसे जौन पेडिताओं के बारे में डीटेल्स शेयर करने की बात कही है इसके बारे में राहुल गांधी ने श्री नगर में बयान दिया था दिल्ले पुलिस ने कहा है कि राहुल गांधी उन महिलाओं के बारे में चानकारी दे ताकि उन्हें सरक्षा मुहया कराया चा सके दिल्ले पुलिस नोटिस लेकर राहुल गांधी के घर गई जहां पुलिस के नोटिस को रिसीव भी कर दिया गया है ये मामला तबका है जब श्री नगर में राहुल गांधी की भारेज जोड़ो यात्रा का सवापन हुआ था इस मौके पर राहुल गांधी ने भाशड दिया था और इसी भाशड में राहुल गांधी ने कहा था कि हमने सुना है कि यहां अभी भी महिलाओं का यौन सोशर हो रहा है राहूल गांधी ने कहा था कि उन्हें शिकायते मिली है कि यहां महिलाओं का शारिर एक शोशर किया जा रहा है पुषी नगर में दिये गए राहूल गांधी का बयान सोचल मीडिया पर भी पोस्ट हुआ था पुलिस ने उसी पोस्ट को संज्यान में लिया है राहूल गांधी ने अपने बयान में कहा था कि उसे कुछ पीडिताओं ने मुलाकाती थी उन लड़कियों ने अपना दुख दर्द बया किया था इसके बाद राहूल गांधी ने उस लड़की से कहा कि क्या उसे पुलिस की मदद की जरूरत है लेकिन राहूल गांधी के मताबक उस जिवती ने बदनामी के जब से मना कर दिया अब आप सोच रहे होंगे कि वो पेड़ता आफर कौन है क्या राहूल ने इनकी पहचान बताई चलिए इसके बारे में भी आपको बता देते हैं राहूल गांधी ने अपने भाशर में यौन उपीरं के शिकार महिनाव और लड़्कियों की पहचान को उजागर नहीं किया था लेकिन पुलिस ने अब उसी बयान के संग्यान में राहूल गांधी से लीच कर सवाल पूछा है पुलिस ये जानना चाहती है कि आखिर वो कौन पीड़ा थी वो कहां की रहने वाली थी राहूल गांधी को अबसकार जवाब देना है जवाब कब देते हैं और राहूल की मुश्किले अभी कितनी बढ़ती है इससे जुड़ी हर जानकारी हम आपको लगातार बता दे रहेंगे लेकिन इससे जुड़ी हरताजा जानकारी हरताजा अब देख हम आप सभी तक लगातार पहुंचाते रहेंगी मैं रही जैनुस के साथ हनिवाद